Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे एक ऐसा डोसा जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है ये। इसको बनाना काफ़ी आसान है, आपको इसको बनाने के लिए पहले से कोई भी प्रिपरेशन करने की ज़रूरत नहीं है, आप इंस्टेंट इस डोसे को बना के तैयार कर सकते हैं। तो आज हम बनाने वाले हैं besan से डोसा और इस साथ ही साथ इसके लिए एक मज़ेदार सी फिलिंग भी बना के तैयार करेंगे हम। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं आज की हमारे इस besan dosa की रेसिपी को। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कप besan लिया है, इसको हम मिक्सर जार में ट्रांसफ़र करेंगे। और इसी के साथ साथ हम मैंने यहाँ पे दो बड़े चम्मच के करीब सूजी ली है। तो सूजी आप यहाँ पे फ़ाइन या मोटी वाली कोई भी ले सकते हैं। वन फोर्थ कप ही हम यहाँ पे दही ऐड करेंगे और इसी के साथ साथ मैंने यहाँ पे आधा कप के करीब पानी भी ऐड कर दिया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे, पिंच ऑफ हींग ऐड करी है मैंने यहाँ पे। और इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से यहाँ पे ग्राइंड कर लेना है। तो ये आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर अभी ये थोड़ा सा थिक है, तो हम यहाँ पे चलिए इसको एक बोल में निकाल लेते हैं सारे इस बैटर को। और थोड़ा सा हम जार में ना पानी डाल के इसको मिक्स करके अच्छे से फिर से इस बोल में निकाल लेंगे। और अब यहाँ पे हम इसको मिक्स कर लेते हैं। तो हमें यहाँ पे इसको ना इसकी जो कंसिस्टेंसी है ना बहुत ज़्यादा पतली नहीं करनी है, बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं करनी है। जिस तरह से हम डोसा बनाते हैं ना, जो कंसिस्टेंसी हमें चाहिए होती है उसी तरह से हमें इसको रखना है। तो आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट कंसिस्टेंसी है इसकी। तो इसको भी हम 10 से 15 मिनट के लिए ना रेस्ट देंगे, तब क्योंकि हमने इसमें जो सूजी ऐड करी ना वो थोड़ी सी फूल जाए। और तब तक हम यहाँ पे चटनी बना लेंगे इसके लिए। तो यहाँ पे एक मिक्सर जार में मैंने हैंडफुल ऑफ कोरिएंडर लिया है। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे ये मिंट का पाउडर है, मिंट लीफ का, अगर आपके पास फ्रेश मिंट है तो आप वो यूज़ कर सकते हैं या फिर आप इसको बिना मिंट के भी बना सकते हैं। थोड़ा सा हम यहाँ पे जिंजर ऐड करेंगे, दो से तीन क्लोव हम मैंने यहाँ पे गार्लिक ऐड करी है, एक ग्रीन चिली ऐड करेंगे हम यहाँ पे। और इसी के साथ साथ मैंने यहाँ पे आधा छोटा चम्मच क्यूमिन सीड ऐड करे हैं, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। थोड़ी सी मैंने यहाँ पे शुगर ऐड करी है, बहुत थोड़ी सी शुगर ऐड करेंगे सारे फ्लेवर को बैलेंस करने के लिए। दो चम्मच मैंने यहाँ पे रोस्टेड पीनट ऐड करे हैं। आप चाहें तो यहाँ पे रोस्टेड चना दाल ऐड कर सकते हैं या फिर जो सेव भुजिया आती है वो भी ऐड कर सकते हैं। दो चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे दही ऐड किया है, तो दही हम फ्रेश यूज़ करेंगे, खट्टा वाला यूज़ नहीं करेंगे। और इसी के साथ साथ थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है और बहुत थोड़ा सा आधा छोटा चम्मच के करीब लेमन जूस ऐड करेंगे। लेमन जूस बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है यहाँ पे। और इन सारी चीज़ों को हमें यहाँ पे एकदम अच्छे से एकदम स्मूथ हमें ग्राइंड कर लेना है। तो ये देखिए, ये हमारी एकदम बहुत ही डिलीशियस वाली क्विक वाली ग्रीन चटनी बनके तैयार है। तो ये चटनी ना इस डोसे के साथ ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। और आप देख सकते हैं हमारी चटनी का कलर एंड टेक्सचर दोनों ही परफेक्ट है। तो चटनी को अब हम साइड में रखते हैं और चलते हैं हम अपनी डोसे के लिए एक मज़ेदार सी चटपटी सी फिलिंग बनाने के लिए। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे कुछ सब्जियाँ ली है, जिसमें थोड़ा सा प्याज लिया है, थोड़ा सा कैरेट ग्रेट करके, थोड़े से स्वीट कॉर्न है और थोड़ा सा पनीर लिया है मैंने यहाँ पे क्रम्बल करके। आप यहाँ पे अपनी पसंद की कोई भी वेजिटेबल इसमें यूज़ कर सकते हैं। आप इसमें टोमेटोज़, कैप्सिकम, कलरफुल कैप्सिकम भी यूज़ कर सकते हैं।
सारी सब्जियों को मैंने यहाँ पे बोल में ट्रांसफ़र कर दिया है। इसी के साथ हम यहाँ पे थोड़ी सी रफली चॉप ग्रीन चिली ऐड करेंगे। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे कोरिएंडर भी ऐड कर दिया है। और अब मैंने यहाँ पे इसमें आधा छोटा चम्मच चाट मसाला ऐड किया है और थोड़ा सा हम इसमें सॉल्ट भी ऐड करेंगे। और इन सारी चीज़ों को यहाँ पे हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और ये हमारी बहुत ही मज़ेदार वाली डोसे के लिए फिलिंग बन के तैयार है। तो चलते हैं हम अपने डोसा बनाने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे देखिए इस बैटर को रखे हुए पंद्रह मिनट हो चुका है। ये बैटर भी हमारा एकदम अच्छे से सेट हो गया है। आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी। तो अब हमें इसमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर ये इस टाइम पे थोड़ा सा थिक हो जाए तो आप यहाँ पे पानी ऐड कर सकते हैं, बट एकदम परफेक्ट है। तो चलिए अब हम अपना डोसा बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने डोसा तवे को गर्म कर लिया है और इसके ऊपर अब हम अपना ये बैटर फैलाएंगे। तो दो कलची भर के मैंने यहाँ पे बैटर को इस तरह से फैला दिया और इसको अब हम हल्के हाथ से इस तरह से स्प्रेड करते जाएंगे, इस तरह से घुमाते जाएंगे, जिस तरह से हम लोग नॉर्मली डोसा बनाते हैं। तो यहाँ पे क्योंकि हम डोसा बनाने वाले हैं तो इसको हम थोड़ा सा पतला ही फैलाएंगे, तभी एकदम क्रिस्पी बन के तैयार होगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे इसको काफ़ी अच्छे से फैला दिया है। थोड़ा सा इसको ऊपर से हम ड्राई हो जाने देते हैं एक से दो मिनट, उसके बाद हम इसमें ऊपर से ऑयल लगाएंगे। तो मैंने यहाँ पे इसमें थोड़ा सा ऑयल भी स्प्रेड कर दिया है। आप चाहें तो इसमें बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। और इसी के साथ साथ अब हमने जो अपनी फिलिंग बना के तैयार करी है ना, वो हम यहाँ पे अच्छे से फैला देंगे डोसे के ऊपर। तो फिलिंग यहाँ पे आपको जितनी पसंद है, कम या ज़्यादा क्वांटिटी में, आप उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे ऊपर स्प्रेड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे फिलिंग भी अच्छे से लगा दी है और एक कलछी की हेल्प से ना हम इसको थोड़ा सा हल्के हल्के हाथ से ऐसे प्रेस कर देंगे, जिससे कि ये डोसे के साथ जो फिलिंग है ना वो अच्छे से स्टिक हो जाए। और अब हमें इसको कुक करना है। तो यहाँ पे अब हम गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और इस डोसे को हम अच्छा सा क्रिस्पी होने तक, एक अच्छा सा कलर आने तक इसको हमें कुक करना है। तो यहाँ पे इसको कुक होने में ना तीन से चार मिनट का टाइम लग सकता है, क्योंकि ये डोसा पैन हमारा बड़ा है और फ्लेम चारों तरफ नहीं लग रही है, इसलिए हम इस तवे को ना चारों तरफ इस तरह से घुमाते हुए इसको कुक करेंगे, ताकि ये जो डोसा है ना वो इवनली हर साइड से कुक हो और अच्छा सा इसमें हर साइड से अच्छा सा कलर आ जाए। तो यहाँ पे हमें इसको इस तरह से घुमाते हुए कुक कर लेना है। और ये देखिए अब हम इसके साइड को ना हल्का सा स्क्रेप करके निकालेंगे तो ये डोसा हमारा एकदम परफेक्टली कुक हो चुका है, इसमें अच्छा सा कलर आ चुका है। तो अब हम इसको यहाँ पे केयरफुली इस तरह से निकाल लेते हैं। आप चाहें तो यहाँ पे इसको तवे में ही ऐसे फोल्ड कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे इसको एक चॉपिंग बोर्ड के ऊपर निकाल दिया है। और यहाँ पे अब हम पिज़्ज़ा कटर से ना इसमें कट लगाएंगे, उसके बाद हम इसको फोल्ड करेंगे। तो आपको जो प्रोसेस इजी लगे आप वो कर सकते हैं। आप इसको तवे के ऊपर भी इस तरह से फोल्ड करके कट कर सकते हैं।
और मैंने यहाँ पे इसमें कट्स लगा लिए हैं और आप देख सकते हैं डोसा हमारा बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग बन के तैयार हुआ है। बहुत ही आसान है इसको बनाना। और अब हम इसमें ना इस तरह से इसको फोल्ड कर लेते हैं तो ये बहुत ही आसानी से इस तरह से रोल हो जाता है। और आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर और कलर बहुत ही क्रिस्पी बन के तैयार होता है, एकदम परफेक्ट कलर भी आया है इसमें। तो चलिए अब हम इसको निकाल लेते हैं और बाकी का बचे हुए सारे डोसे को ना सारे पीसेस हम इसी तरह से रोल करके तैयार कर लेंगे। तो डोसा बनाना बहुत ही आसान हो गया है। अब जब भी आपका डोसा खाने का मन करे आप इंस्टेंट इस besan dosa की रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही हेल्दी है ये और आप बहुत ही आसान है इसको बनाना। तो मैंने यहाँ पे इसको प्लेट में सर्व कर दिया है अपनी ग्रीन चटनी के साथ। तो आप एक बार इसे ट्राई करें और फिर मुझे बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।